लेकिन पाकिस्तान जब भारत के सामने आएगा तो पाकिस्तान यह जानेगा कि इंडिया की टीम डरती किससे है। अगर कोई डर खाता पाकिस्तान का भारत के खिलाड़ियों के जहन में है तो पाकिस्तान की बॉलिंग का है। भाई वो मैच जो world T twenty famous in famous जो भी आप मुल्क से उसे देख रहे हैं 2021 में, वो पाकिस्तान ने बॉलिंग से जीता। और ठीक है, बाद में लोग कहेंगे जी 10 विकेट रन नहीं थे भारत के पास। सो द पॉइंट is क्या पाकिस्तान की bowling is ready for that challenge. अब पाकिस्तान हैदराबाद से अहमदाबाद आएगा, अहमदाबाद में कंडीशंस थोड़ी अलहदा होंगी। अब वहां पर पाकिस्तान को यह देखना है कि उनकी बॉलिंग क्या भारत के खेमे में पैनिक करा सकती है। क्या Shaheen Shah Afridi can come to party, because Shaheen Shah Afridi unfortunately उस टीम के लिए इस वर्ल्ड कप में बेरंग दिखे हैं। हसन अली बेहतर दिख रहे हैं, पर हसन अली शायद वो इंपैक्ट नहीं कर पा रहे जो नसीम शाह एक एंड से करते थे और आफरीदी को सामने वाले एंड से मदद मिलती थी। हसन अली ने विकेटें ली हैं। फिर हारिस राउफ, हारिस राउफ नई बॉल से पिटते हैं, लेकिन दोनों मैचों में उन्होंने पीछे आके विकेटें ली हैं, which means कि उनको शायद नई गेंद को थोड़ा बेहतर डालना है। और पाकिस्तान नई गेंद पर रन खाता है, मिडिल ओवर्स में बहुत रन खाता है और एंड के 10-12 ओवर में आके कंट्रोल करता है, which means कि उनको मिडिल ऑर्डर, मिडिल ओवर्स में दिक्कत आ रही है। अगर नवाज और शादाब विकेटें नहीं लेंगे तो भाई टीमें फिर आपको 350 ही टांगेंगी। मैं सीधा इंडिया वर्सेस पाकिस्तान पे जाता हूं। इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान दो मैच जीत के आया है, उनमें से एक श्रीलंका के खिलाफ, दिल फील रिलीव्ड कि भाई ऐसा है, अगर हम इंडिया से हार भी गए तो हम वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर नहीं होंगे। अगर वो श्रीलंका से हार जाते तो शायद वो आधे अधूरे मन से, आधा अधूरा इन द सेंस कि वो अंडर प्रेशर आते, और फिर इंडिया से भी हार जाते तो अचानक से आप कहते हो यार हमारा कैंपेन तो खत्म हो गया, अरे हम ये दो मैच हार गए यार, और फिर और भी हार सकते थे। बट the moment आपने श्रीलंका को हरा दिया, अब इंडिया के मैच में उस एक्सेस बैगेज के साथ नहीं आ रहे हो। हाँ, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वो एक्सेस बैगेज होता है कि इससे नहीं हारना, वो कहता है जी इससे नहीं हारना, फैंस कहते हैं उसको मार दो, दूसरे फैंस कहते हैं उसको पीट दो। उसको आप अगर निकाल दें ओवरऑल वर्ल्ड कप के लिहाज से, वो प्रेशर नहीं है कि यार ये मैच हार गए तो बाहर हो गए। Same goes for India. India के लिए एक ऑस्ट्रेलिया वाला मैच तो मुश्किल मैच था ना भाई, ऑस्ट्रेलिया एक बड़ा दावेदार था उस मैच।